सर बड़ी टेंशन हो रही है सर। टेंशन किस बात की? सर जो सब्जेक्ट आज पढ़ रहे हैं ना हम, वो सब्जेक्ट तो याद है, लेकिन जो सब्जेक्ट हमने दो हफ्ते तीन हफ्ते पहले पढ़ा था उसका सोच के टेंशन आ रहा है कि वो याद है ही नहीं, लगता लगता है कुछ भी। सर एक और टेंशन है, हर सब्जेक्ट के अंदर है ना मैंने एक दो चैप्टर छोड़ रखे थे, ये सोचकर कि बाद में करूंगा, वो बाद में आया ही नहीं है ना सर। वो डेढ़ दिन में कैसे रिवाइज करूंगा सर, उसका भी टेंशन है। घूमता है ना ये सब माइंड में चीजें, और ये सब घूमने के चक्कर में जो अपना पढ़ाई का कीमती समय है उसमें से कुछ समय ये सब सोचने में ही निकल जाता है, और टेंशन के मारे जो पढ़ रहे वो भी बराबर से पढ़ाई नहीं होती है। तो सर इस वीडियो में तुम्हारा भाई आया है एक प्रॉपर सोल्यूशन के साथ, तुमको अच्छे से गाइड करूंगा, रिलैक्स करूंगा तुमको, और डेफिनेटली तुमको ये हेल्प करेगा ही करेगा। लेकिन उसके पहले सब्सक्राइब तो करना पड़ेगा ना बाबू को, तो पहले करना चैनल को सब्सक्राइब और फटाफट से मेरी सारी बातें सुन लेना, है ना। So welcome to my channel, this is Aakash Kandoi and I hope every one of you is doing absolutely amazing. तो अब मैं आपको एक एक करके सबका सोल्यूशन बताता हूं। सबसे पहली चीज, आप जो कहते हो ना कि सर मैंने इतना जो पढ़ा है आज वो तो याद है, लेकिन जो दो हफ्ते तीन हफ्ते पहले पढ़ा वो कैसे याद आएगा? भाई ये सबके साथ नॉर्मल है। ये सेम चीज आपने शायद आईपीसीसी में भी एनकाउंटर की थी, है ना, या शायद अगर आप इंटर में भी हो तो आपने फाउंडेशन में भी सेम चीज एनकाउंटर की थी। तब मुझे बताओ, तब भी, भी आपने कोई सब्जेक्ट तो ऐसा होगा दो हफ्ते पहले पढ़ा था, फिर एग्जाम के दिन पे उठाया था, कर लिए थे ना, क्लियर कर लिए थे ना, भाई यही है। अरे वो छोड़ो, टेंथ ट्वेल्थ में भी तो दिया था ना आपने, टेंथ ट्वेल्थ बीकॉम हर जगह होता है ये सब चीज। बीकॉम छोड़ देते हैं, बट जो भी है बोर्ड एग्जाम वगैरह में भी हुआ था ना। तो होता पता है कैसा है, आप जब कुछ चीज पढ़ते हो ना तो आपके सबकॉन्शियस माइंड में वो चीज रहती है। अपने को लगता है कि सब भूल चुके, ठीक है, सब नहीं भूलते हैं, सेवेंटी एट्टी परसेंट सिक्सटी परसेंट चीजें रिकॉल होती है, क्योंकि अभी आप फाइनल स्टेज में हो तो रिकॉल होगा चीजें, तो वो टेंशन मत लो, मैं बता रहा हूं होगा रिकॉल। जब आपको आईपीसीसी में हुआ है, जब आपको फाउंडेशन में हुआ है, जब आपको टेंथ ट्वेल्थ के बोर्ड्स में हुआ है, तो इसमें क्यों नहीं होगा, है ना। सिलेबस कितना ही बड़ा हो, आपने पढ़ रखा है ना, रिकॉल होगा, तो उसका टेंशन मत लेना, पहली चीज। सेकंड चीज, आपका जो वन पॉइंट फाइव डेज का डर है वो नहीं होना चाहिए क्यों? आपने जब रिवीजन किया है तो आपको पता है ना कि आप इस रिवीजन में से लास्ट डे पे कितना करने वाले हो। जैसे एफआर की बात करूं, एफआर में आपकी हेल्प मैंने कर रखी है ना, एफआर में तो डेढ़ दिन में नहीं पांच दिन होते हैं, बता रखा है ना मैंने आपको जब क्लास में अपन ने डिस्कस किया था, बता रखा है ना कौन से कौन से एलडीआर क्वेश्चन है, ये ये करने अपने को, इतने करने, और उतने पांच दिन में आराम से हंसते खेलते होते हैं। उसके अलावा एफआर का मैराथन लूंगा, वहां भी आपको मैं पूरा रिवाइज करा दूंगा, मैं आपका पैनल भी शेयर करूंगा एफआर का, जहां पांच दिन में एक नहीं दो बार कर पाओगे। सिमिलरली एसएफएम होगा, एसएफएम जब आपने रिवाइज किया होगा, क्वेश्चन की टिकी करनी थी अपने को, टिकी टिकी करने का था, कौन सा क्वेश्चन मैं लास्ट में लेकर जाऊंगा। ऑडिट है, आपके नोट्स रहेंगे, फॉर एग्जांपल शुभम सर से पढ़ा है आपने, तो शुभम सर की किताब है जहां थ्री फिफ्टी फोर हंड्रेड पेज में उन्होंने आपको पूरा ऑडिट करा रखा है। अब वो थ्री फिफ्टी पेजेस में से आपने मार्क किया होगा ना कि क्या कौन सा कौन सा मेरे को लास्ट डे पे लेके जाना है, कौन सा कौन सा मेरे को सिर्फ गो थ्रू करना है, तो वो हो जाता है रिवाइज। तो डेढ़ दिन की जो प्लानिंग है वो आपने रिविजन में कर ली होगी, अगर नहीं की है तो अभी भी दस पंद्रह दिन है ना, कुछ सब्जेक्ट की कर लेना कि मैं ये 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 कंसेप्ट पढ़ना है मुझे, यहां यहां से इतने इतने क्वेश्चन करने हैं, हो जाएगा, चिंता मत करो। अभी पढ़ा हुआ है ना तो हो जाएगा डेढ़ दिन में रिवाइज, तो उसका टेंशन हटा दो। तीसरा चीज, हर सब्जेक्ट में सर मैंने एक दो चैप्टर छोड़ रखे, उसका मैं क्या करूं? एक बात बताओ, 125 मार्क का पेपर आता है, 100 मार्क का अटेम्प्ट करना होता है, लाना 60 होता है। तुम टेंशन ले रहे हो कि भाई मेरे को 125 मार्क का पेपर मैंने पढ़ा ही नहीं है। अरे इट इज फाइन ना बाबा, ICAI does not want to score 100 out of 100। 125 marks का पेपर है, 25 मार्क ऑप्शन में छोड़ पाओगे, जो भी है, एफआर में 25 मार्क, बाकी सब्जेक्ट में 20 16 मार्क जो भी है, छोड़ है ऑप्शन में छोड़ने के लिए अपने पास। तो कुछ चीजें नहीं आती है तो चलता है, ऑप्शन में चले जाएगी। सर कंपलसरी में आ गया तो अरे ठीक है ना बाबा, तुमको 80 85 90 मार्क्स का पेपर भी अच्छे से आता है तो भी काम बन जाता है, बराबर, क्योंकि अपने को उसमें भी फुल नहीं चाहिए। प्रैक्टिकल में 60 70 75, थियरी में तो 50 55 60, काम आराम से बन जाता है अपना। तो जब आप ये कंफर्ट देते हो ना अपने आप को कि मेरे को पूरा स्कोर करना ही नहीं है, तो फिर टेंशन किस बात का है। देखो मैं हमेशा बोलता हूं आपको एग्जाम में फोकस करना चाहिए कि मैं 100 मार्क का पेपर अटेम्प्ट करूंगा। मैं ये नहीं बोलता हूं कि आपको 100 मार्क का पूरा पेपर आना चाहिए, तुम समझ रहे हो। तो इक्का दुक्का चैप्टर आपके छूट गए, भाई कोई बात नहीं, चलता है, इट इज फाइन, ठीक है। अगर आपसे ये एक्सपेक्टेशन होती ना कि सब 100% एक्यूरेसी से आना चाहिए, तब तो 100 में 100 निकलते ना फिर सबके। तो अगर आपका सिलेबस 70-80% कंट्रोल में है, उसमें से 50% सिलेबस स्ट्रांग है, भाई मैं बता रहा हूं एग्जाम्पशन किधर नहीं गया। ये मैंने ना मतलब करोड़ रुपए की बात कर दी आपसे, समझ लेना। सपोज किसी, किसी सब्जेक्ट में 10 चैप्टर है, 10 में से अगर 8 कर रखे हैं और वो 8 में से अगर आपके 5 या 6 चैप्टर स्ट्रांग है, भाई तुम्हारा आराम से काम हो गया, समझो ये बात। तो ये कंफर्ट जोन देना अपने आप को, ठीक है। तो not required to be 100% accurate in all the chapters. 2-3 छूट गए ठीक है, किया है तो very good, well and good, कोई बात नहीं, नहीं किया तो ठीक है, कोई नहीं, जितना किया उतना अच्छे से करो, ठीक है। और ये आखिरी के दिनों में ना मैंने अभी एक रिसेंटली Telegram पे भी बताया था आपको एक कोड के थ्रू कि भाई देखो पढ़ सब रहे हैं तो ये क्लियर कौन करेगा। जब दो लोग की हार्डवर्क सेम लेवल की होती है ना, तो क्लियर वो करता है जो एग्जाम का जो प्रेशर है वो बेटर हैंडल कर पाता है। हैंडल कैसे करेंगे, यही जो मैंने आपको बातें बताई ना, इसको अपने बैक ऑफ द माइंड रखना और दिमाग ठंडा रखना। ठंडा दिमाग अच्छे से काम करेगा, स्थिर दिमाग आपको बेटर रिकॉल करने में हेल्प करेगा और आपकी बेटर एफिशिएंसी लाने में हेल्प करेगा। तो बस ये स्थिर रखना, बाकी सब चंगा है, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। आपने मेहनत की है, फल मिलेगा आपको, बस स्ट्रेस मत लेना अपने को। अब बाकी लोगों को हार्डवर्क में तो अपन एट पार हो गए, क्योंकि आखिरी महीने में सब कर रहे हैं मेहनत। अब कहां बीट करना है, स्ट्रेस नहीं लेने में बीट करना है। गेम वहां आ गई है, ठीक है। तो आई होप आप ये चीज इंप्लीमेंट करोगे और डालो कमेंट सेक्शन में आज के बाद ये सब बातों का टाइम कंजम्पशन करके टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। I will not waste my time now, I will focus on my planning और उसको मैं एग्जीक्यूट करने में कोशिश करूंगा, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आए लाइक जरूर करना, पसंद आए तो ही लाइक करना, ठीक है। और अगर आपको लगता है आपका कोई दोस्त को जरूरत है इसकी, शेयर जरूर करना उसके साथ, ठीक है। तो thank you so much. Description box में Telegram चैनल का लिंक डाल रहा हूँ, जहां मैं एफआर को लेकर लास्ट 5 डेज में मैराथन वगैरह लूंगा, वो सबका प्लानर वगैरह शेयर करने वाला हूँ, तो Telegram ज्वाइन कर लेना, ठीक है। शुक्रिया everyone, thank you so much, best of luck. I दिल से want you guys to work hard, please keep working hard. Bye bye everyone, take care, see you all, bye bye.